देखो जब भी आप ELECTRIC CIRCUIT डिस्कस करते हो ना, तो सर्किट में देखो आप क्या ध्यान देना है आप लोगों को। इसमें तुम आप नंबर ऑफ जंक्शन कैलकुलेट करो, कितना जंक्शन है, कितना लूप है, ठीक है, और जंक्शन प्लस लूप, ये ध्यान देना जरूरी है बच्चों, ठीक है। अब इसमें जंक्शन में तुमको क्या, जैसे मान लो ये आई वन है, ये आई टू है और ये I three है, ठीक है, तो इसमें तुम्हारा जंक्शन रूल लगेगा, ठीक है, जंक्शन रूल लगा सकते हो। ये इसमें तुम लूप रूल लगाओगे, ठीक है, इसमें तुम्हारा दोनों का मिक्सचर होगा, राइट। तो इसमें आपका कैलकुलेट क्या करो, करंट कैलकुलेट करोगे, है ना। इसमें तुम्हारा क्या होगा, कोई भी लूप में, लूप में देखो नंबर ऑफ लूप काउंट करो कि नंबर ऑफ लूप कितना है, ठीक है, और उसमें लूप रूल लगाओ। उसमें तुम क्या है कि कोई भी कंपोनेंट का पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हो, डेल्टा वी कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। और इसमें दोनों का क्या होगा, मिक्सचर होगा। अच्छा, ये जंक्शन रूल में जब आप जा रहे हो तो आप इसमें तुम, अ, जैसे कि, अ, इस तरीके से तुम्हारा हो गया, ठीक है। तो ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है, ये तुम्हारा I one है, ये आई टू है, ये I three है, ठीक है। तो इसमें अब इसका जो potential difference delta V one, तो delta V one by R one plus delta V two by R two is equal to delta V three by R three, क्योंकि I one plus I two is equal to I three दिया हुआ है। तो देखो ऐसे एनालाइज करोगे ना तो जाके तुम्हारा सर्किट, तो ये दिमाग में रखो, ये जंक्शन लूप और जंक्शन प्लस लूप, ठीक है। Okay, thank you.